So Hello Everyone, कैसे आप लोग आई, I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे दोस्तो मेरा नाम है विभाश हो, शागत थे आप सभी का टेक वीकिंग ने और इन्फोरमेटिक वीडियो में दोस्तो आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है How to Hide Like and Dislike यानि कि हम अपने यूटूब वीडियो का Like और Dislike कैसे हाइट कर सकते हैं उसे हम कैसे Off कर सकते हैं या फिर उसे बंद कर सकते हैं तो दोस्तो इसके पहले हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों को बताया था कि आप अपने यूटूब चैनल का सस्क्राइबर कैसे हाइट कर सकते हैं यानि कि उसे कैसे अपना सस्क्राइबर छुपा सकते हैं तो दोस्तो इस आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्किप्शन बॉक्स में मिल जागा साथ ही वो वीडियो आपको उपर आई बटन पर भी मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को एंड तक देखना है चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर वेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा ताकि मारी वीडियो की रेगुलर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे तो दोस्ते यापने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फालो नहीं किया तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फालो कर लिजे उसका लिंक आपको डिस्उ्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जागा तो दोस्तो चलिए आज की इस वीडियो को हम सुरू करते हैं दोस्तो यूटूब वीडियो की लाइक एडिस्लाइक को कैसे हाइट करना है उसे कैसे off करना है, उसका पूरा प्रोसेस बताने के लिए आपको चलना होगा हमारे फोन की स्क्रीन की तरफ, तो चली हो हम आपको ले चलते हैं अपने फोन की स्क्रीन की तरफ, तो दोस्तो आपको हमारे फोन की स्क्रीन यहां पर साइड में दिख रही ग़ी, अब हम आपको बताते हैं कि आगे का प्रोसेस आपको क्या करना है, आपको कैसे जो है अपने यूटूब वीडियो काouvert का लाइक एंड डिसलाइक का जो है हाइड करना है, तो दोस्तोब से पहल अपने वीडियो के like and dislike को hide करना है तो देखे अब यहाँ पर सबसे पहले आपको जिस भी वीडियो का like and dislike hide करना है उसको आपको यहाँ पर open करना है तो आप जो भी आपका वीडियो आप अपने वीडियो का like and dislike लाइक हाइड करना चाहते हैं उसको आप यहां से जो है अपना सेलेट कर लिजिए उसके बाद आपको सेलेट करने के बाद उस पर आप टैप करेंगे मालेजिए हमें इस वीडियो का लाइक एंड डिसलाइक वाला ओप्सन यहां पर हाइड करना है तो यहां पर आपको देख आता है उसके बाद advanced setting का अब देखें यहाँ पर basic info में आपको मिल जाएगा यहाँ से यहाँ टाइटल change करना तो आप टाइटल change कर सकते हैं नीचे आपका description box change कर सकते हैं आप scroll करके और नीचे जाएंगे आपका tag जो है change करने का option option आता है लेकिन अभी हमें यहाँ पर like and dislike जो है कैसे हैट करना है वह आपको बताते हैं तो आपको सिम्पली nj advance setting वाले option पर click करना है तो दिखें आपको advance setting वाले option पर click करने के बाद आपके सामने देखें यहाँ पर comments वाले section पर आपको देखें यहाँ पर दो option मिलता है allow comments यहाँ आप अपने YouTube वीडियोज पर comments allow करना चाहते तो आपको यह blue tweak रखना है यदि आप अपने वीडियोज पर comments off रखना चाहें आप यह जो है off यहां से कर सकते हैं यानि कि आप अपने वीडियोज पर comments off कर सकते हैं अब नीचे आपको एक और option मिल जागा users can view ratings for this video यानि कि users जो भी आपके वीडियोज को देख रहे हैं वो यदि आपके वीडियोज पर rating यानि कि like and dislike के मादम से आपके वीडियोज पर rating देना चाहें तो आप वहां पर जो है आपके पास allow करने का option आता है अभी यहां पर allow है यादि आपको वहां पर hide करना है यानि कि वह rating ना दे पाएं तो वहां से आपके सामने यह है blue tick जो है यहां पर बंद कर देना है तो आप से हट जाएंगे जो भी वीडियोज आपका देखेगा यादि आपका वीडियोज लाइक करना चाहे आप like कर सकता है और dislike करना चाहे दिसलाइक कर सकता है वह other users को नहीं दिखेगा कि इनके वीडियोज पर कितना like है कितना dislike है तो यहां से इस चरीके से आप अपने option पर पर Subscribe अब आपके वीडियो आपने select किया था उसका like & डिस like जो है hide हो चुका है कोई हो बी आपके वीडियो पर like & dislike वाल आउप री यानि की कि जोबी आपके बिडियो पर like & dislike हुआ है कितने like हुए है कितने dislike हुए किकने डिस like वह講 है वह कोई भी आपका नहीं देख सकत सिर्फ आपको वहां पर वाई टी इस्टूडे में जाने के बाद आपको वहीं दिखाए देगा तो दोस्तों इस साथ यादि आप अपने यूटूब वीडियो के कमेंट करना चाहिएं तो आप यहां से कर सकते हैं तो दोस्तो कैसी लगी जानकारी कमेंट करके में ज़रूर मिलते रहे दोस्तों यदि आपने अभी तक हमें इस्टाग्राम पर फालो नहीं के तो आप हमें इस्टाग्राम पर फालो कर लिजिए उसका लिंक आपको डूइस किट्सन बॉक्स में मिल जाएगा तो यदि आपको कोई और और कोशिन होता है तो वह आप हमारे कमेंट बाक् झाल झाल